अगर आपको इसको सेल करना है तो आपको इसको आपको लोकल एरिया में अपने सोर्सेस के हिसाब से ही सेल करना है अब सेल करने के लिए जो कुछ आपको टिप्स है और कैसे सेल कर सकते हैं कहां सेल कर सकते हैं वो मैं आपको कुछ जानकारी दे देना चाहता हूँ जैसे कि आप देख रहें कि इसका डिमांड जैसे आप देख रहें ये एक सो पच्छी सेमल का पाउच है जन्रली क्या होता है अगर हम कुछ ब्रैंडड चीजों में जाते हैं तो पांच रुपए में हमको सिक्ष्टी एमल का फ्लेवर मिलता है इस तरीके का पाउच अगर हम चोटे पैकेट आते हैं जैसे फ्रुटी वगरे का आपने देखा होगा माज़ा वगरे तो ये पांच रुपए का हमको सिक्ष्टी एमल मिलता है तो फ्रेंड्स ये पांच रुपए में जो कस्टमर है जो एंड यूजर है जो इसको पिएगा खरीद कर उसको पांच रुपए में जश्ट डबल मिल गया ये एक सो पच्छी से मेल मिल ये साट हैमल की जगा दूसरी चीज़े जो दुकांदार है दुकांदार वो पांच रुपए का फ्रुटी बेशता है तीसरी चीज़े है दोस्तों कि ये जो फ्लेवर आपको बनाना है ये आपको आरो वाटर में ही बनाना है क्योंकि ये खाने पीने की चीज़े हैं और आप आरो वाटर में बनाएंगे तो प्रॉपर आपके फ्लेवर का टेस्ट भी अच्छा आएगा और flavor की आपकी life भी अच्छी रहेगी तो इस तरीके से आपको अपने sources से आपको marketing करना है या जैसे आपको bulk quantity में माल बेचना है तो कुछ आपने देखा होगा जो थोक के वैपारी होते हैं जिनके पास काफी आस पास के area के लोग आके वहाँ से समान करित के छोटे फुटकर वैपारी, छोटे किराना, दुकान वाले, पान ठेले वाले ये सब उनसे माल खरीद के जाते हैं तो आप वैसे वैपारियों को अप्रोच कर सकते हो उनको अप्रोच करके आप जैसे डिटेल में आप साड़े तीन रुपए दे रहो दुकान दार को तो उनको आप तीन रुपए में दे सकते हो और उसमें आप उस एडिशनल कुछ ओफर दे सकते हैं आप जैसे कि आप उनको तो आप बोलें कि भई आप हमसे 100 पेटी माल लीजिए हम 3 रुपए में देंगे या हम आपको 2 रुपए 90 पैसे में दे देंगे पहले मशीन खरीदने से पहले आप देख लिजिए कि आप मार्केटिंग करने के लिए तयार हैं कि नहीं, आप कर सकते हैं कि नहीं, हम नहीं चाहते कि कोई भी कस्टमर जल्दबाजी में फैसला लेके मशीन खरीद ले और कलको उसका बिजनस ना चले और वो इस बिजनस में लॉस हो जाए, हम बिल्कुल ऐसा नहीं चाहते हैं, आप मत करी दिये मशीन, आप पहले मार्केट सर्च कीजिए, समझेए, फिर मशीन लीजिए और आप प्रॉफिट कीजिए, ऐसे आपको एक बकेट लेना है, बकेट में ये चीनी डाला जा रहा है, इसमें टोटल आठ कि यूज करना है, बहुत यासान है इसको बनाना, तो ये देखिए, आप रहे हैं, 7 लेटर पानी और 8 केजी सुगर इसमें डाला जा चुका है, अब ये आपके सामने हम पहले इसका लिक्विड डाल रहा है, ये मैंगो फ्लेवर बन रहा है, ये आपके सामने देखिए, पू पैदर टेश्च हुआ है, और अगर किसी कस्टमर को को यसा प्रावलम हो, तो हम इस फ्लेवर का लेब रिपोर्ट भी प्रॉइट करा सकते हैं, ये इसका फॉर्डर है, आईए फ्रेंड्स तो ये देख सकते हैं आप ये मशीन, ये देखिए, जैसे कि ये दो तरफ आप आ सकते हैं आप पानी के बॉटल भी मतलब कीसी भी तरीके के लिक्विट चीज आप इसमें पैक कर सकते हैं अब हम ये मशीन के आपको सेकंड साइड दिखाते हैं यह देख सकते हैं आप मशीन का दूसरा साइड ऐसे दो बंदे इसमें काम करेंगे इस दो साइड में हम यंशी के safe pouch जो आप देख रहे हैं फ्लेवर वाले यह देख रहे हैं आप जैसे mango लीची और इसमें जो normal pouches आते हैं वो हमाया पर आपका control controller है यहां से timing set होता है हमको कितने ml का pouches भरना है इसमें 100 ml का भरना है या 200 ml का भरना है तो आईए friends देखते हैं हम आपको working दिखाते हैं यह machine work कैसे करता है तो देख सकते हैं आप यह कैसे work करती है machine यह देखिए यहां पर bottle feel हो रहा है आप देख सकते हैं एक साथ यह दो bottle feel हो रहा है आप देख सकते हैं बहुत ही fast working है इस machine का यह जैसे आप देख रहे हैं जो bottle pack हो रहा है यह mango juice पैक हो रहा है यह 27 ml का mango juice है आप देख सकते हैं यह 27 ml का अगर हम bottle fill करते हैं इसमें दोस्तो तो यह मान के चलिए आप 600-700 bottle per hour का production capacity है इसका जो की काफी अराम से हो सकता है और जब बंदा थोड़ा speed में आ जाएगा तो फिर और जादा और इस प्रटार से अगर हम इसमें 500 ml या फिर वन लिटर के अगर हम bottle fill करेंगे तो उसी साब से आप time variant कर सकते हैं इसमें एक capping machine लगा हुआ आप देख सकते हैं यह जो cap हो रहा है यह capping machine जते customer को अगर चाहिए तो यह additional है इसका जो भी additional customer को pay करना पड़ेगा त शीमें आप यह capping machine ले सकते हैं यह manual भी pack कर सकते हैं आप देख सकते हैं यह दूसरी तरफ हम दिखाते हैं आपको कि यह दूसरी तरफ इसकी working जो है एक ऐसे हम pouches इसमें बनता है यह देख सकते हैं इसमें sport pouch बन रहा है इसमें जो आजकल काफी attractive pouch है है और काफी चल रहा है आज कल पर चलन में बाकी इसमें नॉर्मल पॉचे भी फील होते हैं ज़र आपने देखा होगा 100 ml 153 ml 125 ml के जो पॉचे आते हैं वर्टीकल प्लेवर्स में दोनों पॉचेस की एक आप फील हो रहा है आप देख सकते हैं इस तरीके से वर्किंग हो रहा है पॉचेस की भी बात करें हम तो यह 200 ml के पॉचेस प्री हो रहा है फील हो रहा है 200 ml के पॉचेस अगर हम फील करते हैं तो यह आपका 500-600 पॉच यह फील करके देगा और यह देख सकते हैं किस तरीके से सीलिंग हो रहा है और अगर हम 100 ml के पॉचेस फील करते हैं तो यह तो आप देख सकते हैं बौटल भी प्रोडक्षन हो रहा है इस मषीन में को लोग कर सकते हैं इसको आराम से कोई महिलाएं भी कर सकते हैं जयादा पढ़ह लिखने लोग नहीं है वो तो इस तरीके से हमने यह मशीन बनाई है फ्रेंट्स आप लोगों के लिए जिस्ते आप अपने लोजगार फुरुवात कर सकते हैं कम लागत में और बहुती अच्छी मशीन बर्किंग के इसाब से आप जैसे देख रहे है दो लोग वर्क कर रहे हैं मशीन का आप देख सकते पूरी पूरी एसस बॉडी बनी हुए स्टेनलेस स्टील की मशीन है पूरी पहले हम बता देना चाहता हूं यह जैसे आप देख रहे हैं इसको सेप पाउच बोलते हैं सेप पाउच मतलब बॉटल सेप पाउच यह देख रहे हैं बहुत ही अट्रेक्टिव है और मार्केट मे सकते हैं इसमें आपको 100 ml 50 ml 200 ml 150 ml सारे तरीके के पाउच आप फीलिंग कर सकते इस मसीन से दूसरा आप यह देख रहे हैं यह आजकल काफी क्रेच चल रहा है दोस्तों बहुत ही एट्रेक्टिव है और देख सकते हैं आप कितना शुंदर लग रहा है और यह आजकल बहुत ज़्यादा इसका डिमांड है तो आप यह भी इसवीं पमसीन के फिली और सीलिंग कर सकते हैं तीसरी हो मतादेता प कि आप देख रहे हैं यह लीची का बॉर्टल है यह लीची इसमें आप इस मसीन के द्वारा लीची भी फीलिंग कर सकते हैं और अलग से इसमें आपको एक सीलिंग मशीन लगेगी ठीक है इसके अलावा इस मसीन से आप यह जैसे कि आप देख रहे हैं बॉर्टल लगे हुए बोटल में आपिकाट का लिक्विट फील कर सकते कि आप पाणी कर सकते हैं या आप ang scandals पेल कर सकते हैं और इसमें आप जैसे और भी कई प्रोडक्ट हो थे हैं पौर सख्क्षिश ser一 जव क्र Touche कि ऐसारी चीज़ों का के अंदर जो हम लिक्विड बनाते हैं वह लिक्विड का कॉस्ट आपको 80 पैसे का आएगा मतलब 80 पैसा और 85 पैसा यह हो गया दस रुपए आप लेवर कॉस्ट पकड़ लीजिए एक रुपए 75 पैसा हो गया और दस पैसा आप इसका और अधर कॉस्ट कॉस्ट पकड़ पैसे 100, 200, 200 पैसा माल लेते हैं उनको आप 3 रुपए में भी देते हैं तो आपको एक रुपिड आता है दूसरा मैं बता देना चाहता हूं इसके बाद जैसे कि यह है यह देख रहे है यह 3.5 रुपए का पाउच आएगा और इसमें आपको 1.50 पैसा जितना आपको यह आपको 5 रुपया 50 पैसा का यह आपको Max to Max कॉस्ट आएगा इसको आप मार्केट में साड़े साथ रुपया बेश सकते हैं साथ रुपय भी बेश सकते हैं और रिटेल में यह 10 रुपया आपका सेल होता है अब इसके अलावा इस मसीन से जैसे कि हम बताते हैं यह आप आपको बहुत कम कॉस्ट करते हैं जैसे कि आपने मार्केट में लीची पिया होगा कई कंपनियों के तो यह आपका 15-20 पैसा Max to Max कॉस्ट हाला कि वो केजी वाइज आता है तो आपको बहुत कम कॉस्ट पड़ेगा और इसमें आप एक रुपए 50 पैसे का सीरप का कॉस्ट पकड़ लीजिए मतलब हाड़ली यह आपको तीन रुपए का कॉस्ट आएगा तीन रुपए का कॉस्ट आएगा जो की मार्केट में रिटेल प्राइज इसका 10 रुपए का है तो इसको आप और पांच कर सकते हैं। जयसे की ऐसमें प्रसी अचेज़ कोगीं अनृ GS में अजसे का कर सकते हैं, आप देख सकते हैं। फिनायल हो गया, हैंड वास हो गया, या आपका जो सर्फ आता है, लिक्विड वाला सर्फ हो गया, ऐसे काफी सारी चीज़ें आप इसमें से, फिलिंग और कैपिंग कर सकते हैं, और इसके साथ ये जो, हम आपको ये जो प्रोड़क्ट है, इसके लिए हम आपको फूड लैसे के नंबर सेयर कर देंगे जिससे आप वहां से माल और करके डिरेक्टली मंगा सकते हो यह इसका दूसरा रीजन यह भी हम अपने पास इसले नहीं मंगा के देते क्योंकि हम आपने पास इसको मंगाएंगे तो हमको यह कौश लग भाड़ा लग जाएगा वह आपको फिर एडि कुछ के पास सेंटर पाउच होता है कुछ के पास नहीं होता है तीसरा जैसे इस तरी के की ब haunted Wellington मेने आपको इनध बता है हमने हमारे रोकेशन तो अगर कोई कस्टमर हमारे लोकेशन से ले जाना चाहता है तो ले जा सकता है हम यहां से विल्कुल उसको सारी चीज़े प्रोवाइट करवा देंगे चाहिए बॉटल हो गई यह इस तरीके की बॉटल हो गई आप देख रहे हैं तो यह सब जो हमारे यहां मिल जाएगी दूसरा दोस्तों इसमें जो हम राव मेटेरियल करते हैं जैसे कि आप जानते कि इसमें सीरप लगेंगे फ्लेवर बनाने के लिए तो सीरप जो हमारे पास हमेशा स्टॉक में अबलेबल रहता है सीरप के लिए आपको कहीं नी भटकना पड़ेगा और उसमें भी अगर जो ज्यादा होता है तो उस कंडिशन में क्या करेंगे हम जो आपके नीरेष्ट अगर कोई अपोलो कंपनी का जो डीलर है या फिर उसमें और भी महराजा कंपनी आती है जैसे काफी सारी कंपनी आती है जो जिसमें से 3-4 एपूटेटेट कंपनी हैं तो वो सब कंपनियों का अ या उसके नीरेष्ट जो भी सीटी है वहाँ से उनको मिल जाएगा यह आप देख रहे हैं यह टू साइडेट बॉटल फिलिंग है और इसके बैक साइड देखेंगे हम तो टू साइडेट है आपके पाउच फिलिंग है ठीक है जैसे कि हमने पहले वीडियो बनाया था उसम इसमें आपको क्या मिल रहा था एक यह आपको सिंगल बॉटल फिलिंग मिल रहा था और उस तरफ आपको सिंगल एक पाउच फिलिंग मिल रहा था जो कि हमने इसमें अभी नय तरीके से नय वर्दन जो मशीन बनाया है इसमें आपको दो बॉटल फिलिंग मिलेगा और दो उदर पाउच फिलिंग मिलेगा ठीक है दोस्तो तो इसकी जो प्राइज है भी इसकी प्राइज मिलेगी आपको 56,500 रुपे का इस प्राइज है इसका और जैसे कि इसमें अभी एक आफर आप लोगों के लिए चल रहा है कुछ सीमित दिनों के लिए जिस आफर के अंतर गत अ मशीन मिलेगी आपको उसके साथ आपको यह जो नॉर्मल पाउचेस देख रहे हैं आप यह नॉर्मल पाउचेस आपको एक हजार पाउचेस फ्री मिलेंगे साथ में इसके साथ आपको एक हजार पाउचेस के जो इसमें सीरप लगते हैं फ्लेवर वो फ्लेवर भी एक हजा से आई का लाइसेंस होता है वो भी हम इस कोश्ट के अंदर आपको प्रोइट करा रहे हैं मतलब टोटल अभी आपर में अगर कोई इस मशीन को भी बुक कराता है या लेता है लेने के लिए आपको 100% परेमेंट करना पड़ेगा और बुक करने के लिए आप इसको मातर पांच जाजार रुपए का वह आपको डिसकाउंट का लाब आपको मिल सकता है इस मशीन में आपको वन येर का वारंटी रहेगा इसमें जो अपनी बॉडी लगी हुई है और जो इसमें मोटर्स है ना बाकी जो चोटे मोटर्स है इसके अंदर जो कुछ इलेक्ट्रिक छोटे और जैसे कि इस्टॉलेशन की बात करें तो यह आटो इंस्टॉल्ड मसीन है इसके लिए हमको इंजीनियर भेजने की जौरत नहीं पड़ती है आप वहांते कस्टमर बहुत इस मशीन को चालू कर सकता है और किसी भी तरीके का सपोर्ट चाहिए वहां कस्टमर्स को तो डिर दिक्कत हो तो डिरेक्टली हमारी जो टेक्निशन की टीम होती है उनको डिरेक्टली कॉल करके वीडियो कॉल के थूरू कस्टमर बिल्कुल सारी चीजे समझ सकता है और दूसरा बता देना चाहता हूं दोस्तों काफी कस्टमर्स का सिकायत होता है कि फोन ने उठा रहा है हम तो इसके लिए मैं आप सब को बता देना चाहता हूँ फ्रेंड कि अगर आप प्रॉपर बेटर रिस्पॉंस के लिए आप सुबा दस बजे के बाद और शाम को छे बजे से पहले ही कॉल करें तभी आपके कॉल का प्रॉपर रिस्पॉंस मिलेगा और कई बार क्या होता है कि क परिया से कॉल साथ है रेगुलर फोन आते रहते हैं तो उस करन क्या होता है कि कई बार आपका कॉल मिल नहीं पाता तो उस कंडिशन में क्या करें आप जितनी भी हमारी नमबर चल रहे हैं अपने जो भी नमबर देखे हैं हमारे डिस्प्शन बॉक्स में हमारे इसमें पट पूरी तरह प्रॉपर प्रॉइट कराएंगे